Hello everyone, good morning, नमस्कार, जय हिंद, राधे राधे, जोहार। मैं आपका जीएस एजुकेटर Rohit Kumar स्वागत करता हूं wifistudy studios which is a part of Unacademy. तो सुबह नौ बजे हम लोग मिला करते थे wifistudy पे, और आज बहुत दिनों के बाद wifistudy studio channel पे सुबह नौ बजे क्लास लगी आपकी। नहीं, ऐसे तो हम लोग रोज मिला करते शाम को साढ़े चार बजे। तो चलिए शुरुआत करें आज। आज आपने देखा होगा कि थंबनेल में बिल्कुल अलग लगा हुआ है, अलग चीज मेंशन की गई है। वो मेंशन क्या है? मेंशन है बच्चे कि सर railway का पेपर आ गया, अब क्या करें, कुछ समझ नहीं आ रहा है, इतने कम समय है, क्योंकि कल जो मिनिस्टीरियल पोस्ट के एग्जाम है उसके एडमिट कार्ड के बारे में जानकारी दे दी गई है कि भाई पंद्रह से पेपर होंगे, एडमिट कार्ड आपको दे दिए जाएंगे, एडमिट कार्ड आपको दे दिए जाएंगे, अब मेंशन कर दिया गया है, ठीक है। अब आगे क्या, कितनी तैयारी हो गई आपकी, कितनी तैयारी आपकी हो गई है और अब आगे क्या करना है, क्योंकि समय बहुत कम है। आज पांच तारीख है, मतलब हम वो देखें एवरेज बीस से बाईस दिन आपके पास हैं, बीस से बाईस दिन। सर कल का पीडीएफ नहीं मिला, बच्चे देख लेंगे, मिल जाएगा पीडीएफ, परेशान ना होना, ठीक है। यानी कितनी तैयारी हो गई है और अब आगे क्या करना है सर समझ नहीं आ रहा। इतने बड़े चैप्टर हैं, इतने बड़े सिलेबस हैं, हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, फिर साइंस है, करंट अफेयर्स हैं, स्पोर्ट्स हैं, बिल्कुल कंफ्यूज हैं। तो अब समय क्या है? अब भाई क्लास लाइव है क्या? देखो चौधरी जी कह रहे हैं क्लास लाइव है। चौधरी जी मैं समझ रहा हूं आपके फीलिंग्स की, कम से कम इस बहाने इस गुरु जी के नाम तो ले लें सुबह सुबह। हाँ सनी जी, सनी सिंह जी, उसका एडमिट कार्ड railway ने बता दिया है, ठीक है। तो कहने का मतलब है बच्चे कि अब मैं आपको एक चीज दिखाना चाह रहा हूं कि जो पिछला ntpc हुआ था उसमें से किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं, आगे की रणनीति क्या होगी, अब आगे क्या करना पड़ेगा हमें, क्या चालीस में से कितने क्वेश्चन लाने होंगे। क्लास शुरू करने के पहले मैं अपने स्पेशल लेक्चर के बारे में बता दूं कि आठ बजे सुबह स्पेशल लेक्चर होता है पहला, आठ बजे सुबह स्पेशल लेक्चर है, कितने, एट ए एम पे। इसके बाद कितने बजे बच्चे, एट ए एम पे, और फिर दस बजकर पांच मिनट पे दूसरा लेक्चर, और शाम को पांच पैंतीस पे तीसरा लेक्चर। तो दस पांच में, जो दस बजकर पांच मिनट में हम लोग देखते हैं टेन ए एम पे, चालीस में चालीस, जहां पर आपका स्पीड और एक्यूरेसी दोनों चेक हो जाएगा। पांच पैंतीस पे स्टैटिक जीके, और पांच पैंतीस पे आज से हमने एक अलग श्रृंखला शुरू किया है कि एक हजार One thousand plus current affairs, one thousand plus current affairs, याद रख, समझ में आ रहा है? One thousand plus current affairs कितने बजे? पांच बजकर पैंतीस मिनट पे शाम को Unacademy पे। जरा लिख दो बच्चे कितने बजे? पांच पैंतीस पे Unacademy पे, ठीक है। इसके अलावे अगर आप यहां पे ज्वाइन किए हैं तो आपको याद होगा टाइमिंग इसकी दोपहर बारह बजे। कितने बजे? दोपहर बारह बजे, है ना। इसके अलावा बच्चे इकोनॉमिक्स पढ़ा रहा हूं यहाँ पे, अभी हिस्ट्री कोर्स आने वाला है। अगर आपका एम एसएससी सीजीएल सीएचएसएल है तो आप ये भी ज्वाइन कर सकते हो। अब ये देखना कि सर ntpc क्या सीबीटी वन निकालने से हमारा क्रैक हो जाएगा? तो अगर आप ntpc का पैटर्न देखोगे ना, ntpc एग्जाम पैटर्न देखोगे तो ये सीबीटी वन है, ये सीबीटी वन है और ये सीबीटी टू है। यानी कुल मिलाकर आपको चालीस नंबर सीबीटी वन में जनरल अवेयरनेस में और पचास नंबर जनरल अवेयरनेस का सीबीटी टू में, इतने करने होंगे। ये CBT one CBT two. Negative की बात करें कितना नेगेटिव है आपको पता है, वन थर्ड नेगेटिव है। और जब भी नेगेटिव वाला जो पेपर है ना, क्योंकि जीएस आपका पीछे नहीं छोड़ेगा, जीएस आपका पीछे नहीं छोड़ेगा, बिल्कुल याद रखना। तो नेगेटिव कितना है? वन थर्ड। जब भी वन थर्ड नेगेटिव आता है बहुत परेशान करता है। मतलब क्या है कि आपने तीन सवाल गलत किए, चार सवाल बनाते हो, तीन सवाल गलत करते हो, बदले में आपको बड़ा सा लड्डू मिल जाता है, वो भी बिना शक्कर का। बदले में आपको लड्डू मिलता है बिना शक्कर का। मतलब क्या है कि आपका जो भी जमा पूंजी था सब लेके चला गया railway. इसीलिए नेगेटिव वाले पेपर में अब देखे होंगे उन बच्चों का हश्र बहुत बुरा होता है जो बिल्कुल अंधाधुंध गोलियां चलाते हैं। वही बच्चे सफल होते हैं जो गोली बचा के रखते हैं। मतलब क्या है कि भाई आराम से देख के हम बना कर आए, ठीक है। तो अभी मैंने एक एनालिसिस एक एनालिसिस किया है हमने कि जो दो हज़ार पंद्रह सोलह में ntpc आया था उसमें किस किस सब्जेक्ट से क्वेश्चन आ सकते हैं, किस किस सब्जेक्ट से कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो मैंने जो कैलेंडर देखे हैं, जो एग्जाम की सारी चीज को एनालाइज किया है, तो हिस्ट्री से सात सवाल पूछे गए हैं, हिस्ट्री से सात सवाल। यानी अब आपको क्या करना है बच्चे, मैक्सिमम फोकस करना पड़ेगा आपको। ज्योग्राफी से एक सवाल देखा मैंने, एवरेज निकालकर, ज्योग्राफी से एक सवाल है, एवरेज निकाला तो। पॉलिटी से आपके दो सवाल हैं, स्टैटिक जीके से दो सवाल हैं, बायोलॉजी से सात सवाल हैं। मतलब साइंस में सबसे ज्यादा अगर भूमिका किसी की है तो वो बायोलॉजी है। साइंस में किसी की भूमिका अगर है तो किसकी? साइंस, बायोलॉजी के, बिल्कुल याद रखना। केमिस्ट्री से दो सवाल देखा गया और फिजिक्स से चार सवाल देखा गया।
कंप्यूटर से एवरेज एक ना दो सवाल है, कंप्यूटर से एक से दो सवाल हैं आपके एग्जाम में, और भूमिका निभाया फिर किसने? करंट अफेयर्स ने 11 सवाल है। बिल्कुल अजय क्वेश्चन होगा, पहले समझ तो ले, पहले समझ तो लो। ये पिछले साल का एनालिसिस है, क्योंकि पिछले साल लगभग दो महीने पेपर चले हैं, उसका एनालिसिस है ये, ये स्थिति है। अब आप देख लो, अभी मैं 40 सवाल कराऊंगा आपसे। 40 सवाल में मैंने एक नया इनिशिएट लिया है कि किस क्वेश्चंस किस सब्जेक्ट से है, इससे यह पता चलेगा कि आपके 40 में कितने मार्क्स किस सब्जेक्ट में आ रहे हैं और आपकी कमी है। मेरी बात समझ रहे हो ना? मेरी बात समझ रहे हो कि अभी मैं 40 सवाल कराऊंगा, आपको खुद पता चल जाएगा। सवाल नंबर 1 ये पॉलिटी से है। अब आप एक काम करना कि 1 से 40 तक अपने कॉपी में लिख लेना और लिखने के बाद ये देखना कि पॉलिटी से हमारे सवाल कितने बन रहे हैं, हिस्ट्री से हमारे सवाल कितने बन रहे हैं, स्टैटिक जीके से हमारे सवाल कितने बन रहे हैं। ठीक है, ये कैलकुलेट जरूर करना, क्योंकि देखो मैं आपको पढ़ाऊंगा लेकिन आपको अपने ऊपर खुद वर्क करना पड़ेगा। सवाल नंबर 1 क्या कहता है कि ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स के सदस्य के रूप में चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? जल्दी जल्दी जल्दी, देख रहे हो अंजू जी, सर क्लास स्टार्ट करो। अब तक जो बोल रहे थे वो पल्ले ना पड़ा किसी का। बिल्कुल अभिमन्यु हो जाओगे, चल तो जाओगे लेकिन निकल ना पाओगे। तो पूरी बात सुनना, पूरी बात समझना, इसके बाद मैंने क्या कहा, काम जरूर करना। केवल क्वेश्चन बनाना है बस, सर हमें कोई मतलब नहीं, क्वेश्चन बनाना है, बनाओ क्वेश्चन। दादा भाई नौरोजी कौन थे पहले भारतीय? दादा भाई नौरोजी। पार्टी का नाम बताइए, पार्टी का नाम बताइए, क्या था पार्टी का नाम? जल्दी। पार्टी का नाम की बात करें तो दादा भाई नौरोजी पहले सदस्य हैं जो ब्रिटिश संसद में चुने गए हैं। पार्टी का नाम क्या था? Liberal party. क्या था पार्टी का नाम? Liberal party. क्या था बच्चे? Liberal party. याद रहेगा, रणनीति बनाना बहुत जरूरी है, ना तो फिर बहुत मुश्किल होगी। अब देखते चलना कि किससे सवाल क्या बनते आ रहे हैं, कितने सवाल आप पॉलिटी लगा रहे हो, कितने सवाल आप हिस्ट्री के सही कर रहे हो। इसलिए मैंने क्वेश्चन के पहले सब्जेक्ट मेंशन जरूर किया है आज। स्टैटिक जीके कहता है विश्व की सबसे बड़ी और गहरी रेल सुरंग गोथर्ड बेस टनल किस देश में स्थित है? Belgium, Austria, Switzerland, Sweden. सवाल नंबर 2, जल्दी मुझे सवाल नंबर 2 क्या होगा?
स्विट्जरलैंड। कहां पे है ये? स्विट्जरलैंड में, जहां दावोस है। दावोस में क्या होता है आपको पता है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की बैठक हमेशा दावोस में होती है। तो लगभग दो दशकों के निर्माण कार्य के बाद स्विट्जरलैंड में दुनिया की सबसे लंबी और गहरी रेल सुरंग है, 57 किलोमीटर। कितने? 57 किलोमीटर, जो किसको किसको जोड़ेगा? तो आल्प्स पर्वत के बीच में, देख रहे हो, आल्प्स के तहत एक उत्तरी और दक्षिणी यूरोप के कनेक्ट करेगा, जोड़ेगा। आते हैं ज्योग्राफी के बारे में। सूचना के रूप में रिमोट सेंसिंग डेटा का प्रतिनिधित्व करने के सामान्य रूपों में से एक है thematic maps, political maps, distribution maps या लैंड यूज मैप्स। सवाल नंबर नेक्स्ट, सवाल नंबर तीन, जल्दी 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 बताओ क्या होगा। थीमेटिक मैप्स, विषयगत मानचित्र। कहा सूचना के रूप में रिमोट सेंसिंग डेटा का प्रतिनिधित्व करने के सामान्य रूपों में से एक है विषयगत मानचित्र। यानी कार्टोग्राफी क्या है अब समझना, कितने सवाल बनेंगे एक्स्ट्रा। कार्टोग्राफी क्या है? मानचित्र बनाने का अध्ययन और अभ्यास कार्टोग्राफी कहते हैं। और सामान्य कार्टोग्राफी जो है उन मानचित्रों को शामिल किया जाता है जो सामान्य दर्शक के लिए बनाए जाते हैं, हमारे लिए, आपके लिए बनाए जाते हैं। हम लोग गूगल मैप देखते हैं, यहाँ पे मंदिर है, यहाँ पे मस्जिद है, यहाँ पे हॉस्पिटल है, यहाँ पे ये है, मतलब आप देखते होंगे मैप में तो ये railway ट्रैक है, ये ग्रीनरी पार्क है, ये मैप सामान्य लोगों को बनाए जाते हैं ताकि वो समझ सकें। थीमेटिक कार्टोग्राफी की बात करता है, भौगोलिक विषयों के मानचित्र शामिल होते हैं। और स्थलाकृति मानचित्र की बात करें तो एक स्थान से दूसरे स्थान के बारे में ये बताता है। ठीक है बच्चे, बायोलॉजी की बात करें, पौधे के रोग का नाम बताइए जिसमें पत्तियां, शाखाएं और फल सभी प्रभावित होते हैं। यानी वैसा फल, वैसा रोग जिसमें प्लांट में जितने सारे चीज होंगे, या तो लिप की बात कर लें, या तो ब्रांच की बात कर लें, या तो फ्रूट्स की बात करें, सब प्रभावित होगा, सब डैमेज होगा। कौन सा डिजीज है? जल्दी। सिट्रस कैंकर, सिट्रस कैंकर आप देख पाते हो इमेज में कि एक फल, फ्रूट्स, लिप्स सब डैमेज है, सब के सब डैमेज है। तो पौधे किस, क्या कहें अब इसे बताओ, मतलब इंसान को तो बीमार कर ही रहे हो, प्लांट को भी ना छोड़ रहे हो। यानी पौधे किस बीमारी की उत्पत्ति चीन में हुई है। भैया चाइना वाले क्या चाहते हैं बताओ, इंसान को तो मार ही रहे हो, प्लांट को तो छोड़ दो।
दे गिव ऑक्सीजन, वे ऑक्सीजन देते हैं भाई। पत्तियां, शाखाएं, फल सभी रोग से प्रभावित होते हैं, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। तुर्कान चहलगानी का क्या मतलब है, आ जाए हिस्ट्री में सवाल नंबर पांच, जल्दी जल्दी बताओ। चालीसा, चालीस शासक कुलीन वर्ग का जिसकी शुरुआत करता है इल्तुतमिश, जिसकी शुरुआत इल्तुतमिश करता है, और इसे हटाता कौन है? बलबन। इसे हटाता कौन है? बलबन हटाता है, याद रखना, ठीक है। इल्तुतमिश शुरू करता है, बलबन हटाता है। अब आते हैं बायो, तंत्रिका तंत्र में क्या क्या शामिल है? सवाल नंबर सिक्स, तंत्रिका तंत्र में क्या क्या शामिल है? और ऑफ द अबव, उपरोक्त सभी, उपरोक्त सभी। मतलब कहता है कि जो हमारे नर्वस सिस्टम में दो प्रकार से होते हैं, एक सीएनएस और एक पीएनएस। एक पीएनएस, सीएनएस यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम, जिस पर हमारा कोई कंट्रोल नहीं है। दिल का धड़कना कंट्रोल है क्या? किसी को देखते हैं जोर से धड़कता है, लबडब जोर से धड़कता है, लबडब साउंड है, तो वो आप कंट्रोल कर नहीं पाते हैं। लेकिन पेरिफेरल है, वो हम कंट्रोल कर सकते हैं, वो हम कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। ये आप देख सकते हो कि ब्रेन भी है, स्पाइनल कॉर्ड भी है, नर्वस सिस्टम भी है, टोटल सब किसमें इंक्लूड होगा? तो हमारे पूरे बॉडी पार्ट में, पूरे बॉडी पार्ट में, ठीक है। आते हैं फिजिक्स में, कहता है किस माध्यम में प्रकाश की गति अधिकतम होगी? ऑडिबल, अल्ट्रासोनिक, माइक्रोवेव, इंफ्रासोनिक। सवाल नंबर सात, जल्दी। क्या होगा बच्चे? ऑडिबल वेव। प्रकाश की गति सबसे अधिक किसमें होता है? ऑडिबल वेव में। तो माध्यम का अपवर्तनांक जितना अधिक होगा प्रकाश की गति उतनी ही कम होगी, उतनी ही कम होगी प्रकाश की गति, बिल्कुल याद रखना। सवाल नंबर आठ, अलाउद्दीन खिलजी के समय बाजारों को दो अधिकारियों द्वारा नियंत्रित किया गया था, वो कौन से अधिकारी हैं आपके सामने है, जल्दी।
आपको याद होगा कि अलाउद्दीन खिलजी की सबसे बड़ी विशेषता क्या है? Market control system. Market control system, बाजार को नियंत्रित किया था। तो बाजार को कंट्रोल करने के लिए इसने दो अधिकारी नियुक्त किए थे। क्या नाम था उसका? अमीर बहार और मुस्तफी ममालिक। मुस्तफी ममालिक, याद रखना, ये दोनों अपॉइंटमेंट किए गए थे अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। पहला शासक अलाउद्दीन खिलजी मिडाइवल इंडिया का, मध्यकालीन भारत का, जो दक्षिण भारत पर आक्रमण करता है, जो दक्षिण भारत पर आक्रमण करता है, किसके मदद से? मलिक काफूर के मदद से, जिसे हजार दिनारी कहते हैं। क्या कहते हैं? हजार दिनारी। थर्ड जेंडर था, याद रखना। यह आपके सामने पूरा का पूरा कहानी है। हिस्ट्री, दिल्ली सल्तनत के सुल्तान का नाम बताइए जिसने चार नए शहरों फिरोजाबाद, फतेहाबाद, जौनपुर, हिसार की स्थापना की। अब तक का सबसे आसान सवाल बउआ वाला सवाल। क्या सवाल है? बउआ वाला सवाल। बउआ वाला सवाल समझते हो ना? जल्दी समझ में आ रहा है कि कितने मैंने ऊपर में सब्जेक्ट लिख दिए हैं, ये पता कर लेना कि किस सब्जेक्ट से आपके कितने सही हो रहे हैं। फिरोज शाह तुगलक ने 300 से अधिक शहर बसाए थे, 300 से अधिक नए शहर की स्थापना की थी, 300 से अधिक नए शहर की स्थापना की थी। कौन? फिरोज शाह तुगलक ने। फिरोज शाह तुगलक। एक चीज और समझना, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए। क्या इंपॉर्टेंट है? कि अंग्रेजों ने फिरोज शाह को सिंचाई विभाग का जनक कहा था, सिंचाई विभाग का जनक कहा था। पहली बार सिंचाई विभाग की स्थापना की जाती है गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा, लेकिन नहरों का जाल, पहली बार नहरों की व्यवस्था गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा, जो तुगलक वंश का फाउंडर था, लेकिन नहरों का जाल फैलाने का काम किसने किया? तो फिरोज शाह तुगलक ने किया था। इसलिए सिंचाई विभाग का पापा कहते हैं इसे। उसने सतलज नदी, घग्गर नदी, यमुना नदी, हिसार शहर के बीच कई नहरों का निर्माण किया था, कई नहरों का निर्माण किया था। ठीक है, अब आते हैं बायोलॉजी की बात करें। अमीबा अपने भोजन का पाचन कहां करता है? सीडोपोडिया, न्यूक्लियस, फूड वैक्यूल या रिप्रोडक्टिव सिस्टम। सवाल नंबर 10, जल्दी। दीवाने को ही स्वीटी जी, दीवाने को ही ना, मोहम्मद बिन तुगलक था, एमबीटी था, है ना। अमीबा अपने भोजन का पाचन करेगा खाद्य रिक्तिका में। और अमीबा की बात करें, आपको याद होगा एकमात्र ऐसा अमीबा जिसकी आकृति फिक्स है, पैरामीशियम।
पैरामीशियम। जबकि अमीबा का कोई आकृति नहीं है, ऐसे है, ऐसे है, ऐसे है, ऐसे है, कोई फिक्स नहीं, कैसे तैसे मुड़ जाता है ये। तो अमीबा होलोजोइक पोषण का अनुसरण करता है। होलोजोइक पोषण क्या है? पोषण की वह प्रक्रिया, न्यूट्रिशन का वह प्रोसेस जो जीवों में होती है और उनके शरीर के अंदर ठोस या तरल भोजन लेते हैं, तरल भोजन लेते हैं, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। बायोलॉजी, थायरॉक्सिन को स्रावित करने के लिए, थायराइड ग्रंथि को उत्तेजित करने के लिए कौन सा प्रतिच्छेदन हार्मोन है? जरा बताइए। सवाल नंबर 10, जल्दी। टीएसएच क्या है बच्चे? टीएसएच मतलब क्या कहता है कि thyroid stimulating hormone, TSH thyroid stimulating hormone एक पिट्यूटरी हार्मोन है जो थायराइड ग्रंथि को थायरॉक्सिन का उत्पादन करने के लिए प्रोवोक करता है, उत्तेजित करता है, प्रोवोक करता है, उत्तेजित करता है। और फिर ट्राई आयोडो थायरोनिन जो शरीर के लगभग हर उत्तक के उपापचय को उत्तेजित करता है। तो क्या होगा ये? TSH, thyroid stimulating hormone. Kerala, अब आते हैं स्ट्रैटेजी के। केरल की जो नौका दौड़ है, नाव दौड़ है, वो किस त्योहार की विशेष विशेषता है? पोंगल, उगादी, ओणम, बिहू। सवाल नंबर 12, सवाल नंबर 12, जल्दी। Good morning, good morning, good morning everyone, जल्दी। क्या होगा ये? ओणम, पोंगल, तमिलनाडु। पोंगल कहां? तमिलनाडु। ओणम केरल और बिहू असम, बिहू असम। क्या होगा? ओणम होगा। क्लियर है? बातें समझ में आ रही है? एक सवाल और बनेगा कि सर ये कैसा फेस्टिवल है? फसल उत्सव है जिसे राजा महाबली के स्वागत में मनाया जाता है। किस नदी पर यह नौका दौड़ होता है? पंपा नदी। किस नदी पे बच्चे? पंपा नदी। वल्लम कली नामक सांप बोट रेस को पंपा नदी पर सैकड़ों लोगों के साथ दौड़ाया जाता है, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। अब आते हैं करंट अफेयर्स, कुछ क्वेश्चन देखते हैं कि which state government has launched loan disbursal programme आर्थिक स्पंदना। किस राज्य सरकार ने ऋण वितरण कार्यक्रम आर्थिक स्पंदना शुरू किया है? जल्दी। कर्नाटक, तेलंगाना, ओडिशा, तमिलनाडु। जल्दी बता बच्चे।
कर्नाटक। उगादी किस राज्य में मनाया जाता है? उगादी आंध्र प्रदेश। उगादी बच्चे आंध्र प्रदेश, क्या मनाते हैं उगादी? आंध्र प्रदेश में, ठीक है। तो किस राज्य सरकार ने ऋण वितरण कार्यक्रम आर्थिक स्पंदन शुरू किया? कर्नाटक में। कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने 16 सितंबर 2020 को, यह आपके सामने 16 सितंबर 2020 को आर्थिक स्पंदन कार्यक्रम शुरू किया, जिसके तहत 39,300 करोड़ रुपए के लोन विभिन्न सहकारी संस्था को बांटे जाएंगे। क्यों? ताकि कोविड नाइनटीन, और आपको याद होगा बाढ़ आया था जबरदस्त, बाढ़ के समय लोगों की मदद की जा सकेगी, ठीक है। सवाल नंबर 14, करंट अफेयर्स। चौथे आरबीआई डिप्टी गवर्नर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? एम राजेश्वर राव, विवेक देवराय, कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम, कौशिक बसु। सवाल नंबर 14, जल्दी। ऋषि झुंझुन वाले भैया, आर्थिक स्पंदन मतलब मदद, लोन पर नाम रखा गया ना, योजना का नाम है, उसने मदद किया है। एम राजेश्वर राव कितने हैं? चार हैं। तो आरबीआई के चार उप गवर्नर हैं, M Rajeshwar Rao, B Kanungo, M K Jain, M D Patra. M D Patra. अब जरा बताना कमेंट बॉक्स में कि जो आरबीआई के गवर्नर हैं उनका टेन्योर कितना होता है, उनका टेन्योर, उनका कार्यकाल कितना होता है, उनका कार्यकाल कितना होता है, जल्दी। उनका कार्यकाल 3 साल। कितना होता है? 3 साल। अरे बात समझ में? कितना बच्चे? 3 साल है, बिल्कुल याद रखना। शक्तिकांत दास अभी गवर्नर हैं। कितने नंबर के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास? कितने नंबर के गवर्नर हैं? जरा कमेंट बॉक्स में बताइए। 65 साल पाप लगेगा, ऐसे ऐसे सवाल बताते हो, 65 साल 6 साल तो। राहुल पीडीएफ मिल जाएगा बच्चे वीडियो के नीचे, परेशान ना हो। सवाल नंबर 15 ज्योग्राफी की बात करें, आल्प्स का सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है? Mount Elbrus, Gran Paradiso, Matterhorn, Mont Blanc. सवाल नंबर 15।
Mont Blanc, Mont Blanc Alps का सबसे ऊंचा पर्वत, जैसे ऐसे समझ लो हिमालय की सबसे ऊंची की बात करें तो क्या होगा? माउंट एवरेस्ट। वैसे ही कहानी ये है, मतलब आल्प्स एक पहाड़ी प्रणाली है, यानी एक रेंजेज है, एक पहाड़ी रेंजेज है, पहाड़ी श्रृंखला है जो यूरोप में स्थित है या भूमध्य सागर के उत्तर में स्थित है। आल्प्स का सबसे ऊंचा पर्वत की बात करें 4808 मीटर मोंट ब्लांक है। क्या है ये? मोंट ब्लांक है, बिल्कुल याद रखना। मोंट ब्लांक क्या होगा बच्चे? मोंट ब्लांक है, याद रहेगा। माउंट ब्लांक नहीं, मोंट ब्लांक। एल्ब्रुस पहला है भैया, एल्ब्रुस उसके बाद, ठीक है, एल्ब्रुस ना होगा, बिल्कुल समझना। आल्प्स कितने देशों का हिस्सा है? France, Italy, Switzerland, Germany, Austria, Slovenia, Croatia, Bosnia, Herzegovina, Montenegro, Serbia, Albania आदि देशों का हिस्सा है आल्प्स। करंट अफेयर्स थोड़ा सा मैं गायब हो जाऊं ताकि आपको दिख पाए अच्छे से। Who all have been awarded Nobel Prize in Chemistry 2020? किन्हें रसायन विज्ञान में 2020 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया, जरा बताइए ताकि आपको अच्छे से दिख पाए जल्दी। सवाल नंबर 16। यशवंत भैया अभी पढ़ लो ना, अभी एग्जाम उग्जाम होने दो यार, तभी तो कट अप सोचेंगे, लेकिन मानकर चलना कि 75-80 टारगेट क्या होगा। इमैनुअल चारपियर और Jennifer A Doudna, Jennifer A Doudna कितने लोगों को याद है देख लूं। नीरज वैद्या, संजीत, अमरनाथ, खुशबू, अभिषेक, चलो तो ये था कहानी। यानी किसको मिला था भैया? तो इमैनुअल चारपियर और Jennifer A Doudna, Jennifer A Doudna इन्हीं को मिला है। सवाल नंबर 17, Who has won the Nobel Peace Prize 2020? Nobel शांति पुरस्कार 2020 किसने जीता है बताइए। WHO, Jacinda Ardern, Donald Trump या W F P World Food Programme, क्या होगा?
कोई दिक्कत नहीं स्वीटी जी, सुबह पढ़े थे ना, अभी याद हो जाएगा। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम 2020, 2020 किसे मिला? World food programme. अब एक चीज याद रखना, भूख से निपटने के जो प्रयास है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को इसीलिए मिला था 2020 को, ठीक है, याद रहेगा। अभी आप कुछ इमेज देख पा, पा रहे होंगे सामने, समझना। मेडिसिन में हार्वेरी अल्टर, माइकल हॉक्टन और चार्ल्स राइस, तीन लोगों को मेडिसिन में मिला है। फिजिक्स की बात करें तो एंड्रयू गेस, रॉजर पेनरोज और रेनहार्ड गेंजल, ये फिजिक्स में मिला है। केमिस्ट्री में जेनिफर इमैनुअल चारपेंटर या कारपेंटर जैसे याद रखो, लुइस ग्लुक लिटरेचर में मिला है। पीस में वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को और इकोनॉमिक्स में Milgram Wilson, Milgram Wilson. Clear है, बातें समझ में आ रही है? स्क्रीनशॉट ले लो, इसे स्क्रीनशॉट ले लो ताकि कम से कम फोटो देखे तो याद रहे। चलिए ले लिया। भारत के प्रीमियम कपास का नया ब्रांड का नाम क्या है? सवाल नंबर 18, जल्दी। सोनाक्षी उसे नाम को ना तोड़ो, अपने आसपास लोगों को जोड़कर याद रखो तभी। कस्तूरी, यानी भारत के प्रीमियम कपास का नया ब्रांड का नाम क्या है? कस्तूरी है। क्या है बच्चे? कस्तूरी है। तो केंद्रीय कपड़ा मंत्री स्मृति ईरानी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से 7 अक्टूबर 2020 को सेकेंड वर्ल्ड कॉटन डे के अवसर पर भारत के प्रीमियम कपास के लिए पहला ब्रांड और लोगो लॉन्च किया है, जो भारतीय कपास अब कस्तूरी कपास के नाम से जाना जाएगा दुनिया में, कस्तूरी कपास के नाम से जाना जाएगा। ठीक है, सवाल नंबर 19, दिनेश कुमार खरा को किस बैंक का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? आरबीआई, एसबीआई, पीएनबी, कैनरा। जल्दी क्या होगा? अमेठी, यूपी, ईरानी, क्या बात है, बहुत बढ़िया। देखो एसबीआई दिनेश कुमार खरा को किस बैंक का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? एसबीआई का। एसबीआई की चर्चा क्यों की जाती है? इसलिए क्योंकि भारत के लिए सबसे बड़ा बैंक है पब्लिक सेक्टर में, और 1955 में इसकी स्थापना की गई है। पहले ये इंपीरियल बैंक के नाम से जाना जाता था। 1921 में 1 जुलाई 1955 को, 1 जुलाई को एसबीआई डे मनाते हैं, डॉक्टर डे मनाते हैं, जीएसटी डे मनाते हैं।
ठीक है, तो दिनेश कुमार खरा ने देश के सबसे बड़े ऋणदाता भारतीय स्टेट बैंक के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया है। उन्होंने किसको हटाया, यानी किसके बदले आए वो? रजनीश कुमार से उन्होंने पदभार संभाला है। किस सरकार ने एक वृक्ष प्रत्यारोपण नीति पारित की है? दिल्ली, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, केरल। सवाल नंबर 20, जल्दी। आलोक जी आज एक घंटे की क्लास है, राजपूत साहब आज एक घंटे की क्लास है, स्टूडियो चैनल है ना, परेशान ना होना। दिल्ली, तो दिल्ली सरकार ने एक वृक्ष प्रत्यारोपण नीति पारित की है। दिल्ली सरकार ने एक पेड़ प्रत्यारोपण नीति पारित की है जिसके तहत किसी भी निर्माण या विकास परियोजना के लिए उखाड़े गए 80% पेड़ों को कहीं और प्रत्यारोपित किया जाएगा। मतलब मान लो हम डेवलपमेंट वर्क कर रहे हैं, पेड़ उखाड़े गए हैं तो उसके बदले कहीं लगाएंगे ना। बताओ कितने मार्क्स आए हैं? तो दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल ने घोषणा की कि यदि प्रत्यारोपण के 40% पेड़ बच जाते हैं तो प्रत्यारोपण एजेंसी को उनका उचित भुगतान मिलेगा। टू बी कंटिन्यू, भागना नहीं कहीं। अब बताओ कि आपके 20 में से कितने सवाल सही हुए, कितने हिस्ट्री के सही हुए, कितने पॉलिटी के शुरू हुए। टू बी कंटिन्यू, अभी हम तुरंत जुड़ते हैं बच्चे। अपने अपने मार्क्स जरा शेयर करिए, अपने अपने मार्क्स शेयर करो बच्चे, कितने मार्क्स आए हैं, कितने मार्क्स आए हैं जरा बताओ। 10 में 20, 20 में 10, 14, 12, 15, 13, क्या बात है, 14 प्लस। मैंने ना देखा, मैंने कहा था। चलो आते हैं सवाल नंबर 21 में, टू बी कंटिन्यू। मैसूर पेटा एक पारंपरिक पोशाक है जिसे पहना जाता है कहां पे? वेस्ट में, रिस्ट में, शोल्डर में या हेड में? सवाल नंबर 21, जल्दी। भागना शुरू कर दिए, यही सिलेक्शन होगा। मैंने कहा था 40 में 40 देख के जाना। तो मैसूर पेटा एक पारंपरिक पोशाक है जिसे कहां पहना जाता है बच्चे? सर में। <coughs> देख रहे हो ये कहां पहना जाता है? सर में पहना जाता है। कहां पहना जाता है ये? सर में पहना जाता है, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। तो मैसूर जिले और कोडागू जिले के लोग मैसूर पेटा नामक पगड़ी पहनने पर गर्व महसूस करते हैं। कोडागू जिलों में या शादियों जैसे विशेष अवसरों पर पहने जाने वाली एक पारंपरिक पोशाक का हिस्सा है, ठीक है। सवाल नंबर 22, स्टैटिक जीके। अक्टूबर 2019 में आईएमएफ के बोर्ड में भारत के लिए कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? सवाल नंबर 22, जल्दी बताओ, क्योंकि आपको 2019 के भी करंट अफेयर देखने पड़ेंगे और 2020 के भी देखने पड़ेंगे। क्या होगा बच्चे? सुरजीत एस भल्ला को किया गया था। किसे? सुरजीत एस भल्ला को। सवाल नंबर 23, निम्नलिखित गवर्नर जनरलों में से किसने एक कोड पेश किया जो न्यायिक प्रशासन से राजस्व प्रशासन के पृथक्करण के लिए प्रदान किया गया था? Lord Wellesley, Cornwallis, William Bentinck, Warren Hastings. सवाल नंबर 23, लॉर्ड कॉर्नवालिस, जिसको हम कॉर्नवालिस कोड के नाम से जानते हैं, कॉर्नवालिस कोड के नाम से जानते हैं। तो भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड कॉर्नवालिस ने इस अधिनियम को कॉर्नवालिस या बंगाल सिस्टम के रूप में ब्रिटिश भारत में प्रशासनिक ढांचे के गठन के उपायों के जटिल रूप में प्रदान किया है। केमिस्ट्री बात करते हैं, कौन सा पदार्थ ब्लीचिंग में क्लोरीन के विकल्प के रूप में उपयोग किया जाता है? Ethanol, liquid carbon dioxide, hydrogen peroxide, tetrachloroethene. सवाल नंबर 24, इथेनॉल किसे यूज करते हैं बच्चे? इथेनॉल यूज करते हैं। तो ऑक्सीकरण ब्लीचिंग एजेंट जिसमें क्लोरीन नहीं होता है आमतौर पर हाइड्रोजन पेरोक्साइड होता है। क्या होता है? सॉरी सॉरी सॉरी, एक मिनट बच्चे, एक मिनट एक मिनट एक मिनट। हाइड्रोजन पेरोक्साइड क्या होगा? हाइड्रोजन पेरोक्साइड, एथेनॉल नहीं होगा, बिल्कुल। चंदन जी का जवाब सही दिखा, अजय का जवाब बिल्कुल सही है, खुशबू गुप्ता सही है बिल्कुल, टिंकू का भी जवाब सही है, क्योंकि ठीक है। तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड, सोडियम पेराकार्बोनेट जैसे यूज करते हैं ऑक्सीकरण में, ठीक है ना बच्चे। कौन सा बंदरगाह गुजरात में स्थित नहीं है? Sikka port, Mundra port, Okha port, Dighi बंदरगाह। सवाल नंबर 25, जल्दी। तो कौन सा बंदरगाह गुजरात में स्थित नहीं है? दिघी पोर्ट गुजरात में स्थित नहीं है, जबकि सिक्का, मुंद्रा, ओखा सब गुजरात में है। सवाल नंबर 26, कौन बल के अनुप्रयोग का एक उदाहरण है? जब कोई निकाय स्थिर से गतिशील हो, जब एक गतिमान पिंड रुकता है, जब निकाय अपनी दिशा बदलता है, या ऑल ऑफ द अबव। कौन एग्जाम्पल है फोर्स का? सवाल नंबर 26, इनमें से कौन सा एग्जाम्पल है फोर्स का? जल्दी। तो फोर्स की बात करें, जब कोई निकाय स्थिर से गतिशील हो, rest, rest of motion, rest of inertia, inertia example है, दो प्रकार के इनर्शिया होते हैं, रेस्ट और मोशन। तो कहा रेस्ट से मोशन में जाएगा। फिर कह रहा है जब एक गतिमान पिंड रुकता है, जब गति यानी क्या कह रहा है मोशन में है तो रेस्ट में आएगा और अपनी दिशा बदलता है, यानी ऑल ऑफ द अबव। माहुरी एक पारंपरिक संगीत वाद्य यंत्र है, किस राज्य से संबंधित है? केरल, ओडिशा, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश। सवाल नंबर 27, जल्दी क्या होगा? तो ओडिशा, माहुरी एक पारंपरिक संगीत वाद्य यंत्र है जो ओडिशा से संबंधित है। किससे? ओडिशा से संबंधित है। तो माहुरी ओडिशा राज्य से संबंधित एक पारंपरिक हवा का वाद्य यंत्र है जिसे मंगला बढ़िया शुभ साधन माना जाता है, जिसे अक्सर विवाह के दौरान बजाया जाता है। ठीक है बच्चे, भारत के संविधान का भाग 4 स्पष्ट रूप से राज्य को सुरक्षित होने की उम्मीद नहीं करता है। धन और उत्पादन के साधनों की कोई सांद्रता नहीं, आजीविका का पर्याप्त साधन, समान काम के लिए समान वेतन, नौकरी पेशा महिलाओं के लिए मातृत्व अवकाश। क्या होगा? जल्दी क्या होगा भाई? सिंपल सा है, ये फंडामेंटल राइट्स है, ये फंडामेंटल राइट्स है। आर्टिकल नंबर 23, 24 याद होगा आपको, आर्टिकल नंबर 23, यानी नौकरी पेशा महिलाओं के लिए मातृत्व अवकाश, ये फंडामेंटल राइट्स हैं। जबकि ये, ये, ये सब डीपीएसपी यानी भाग 4 में है, सब डीपीएसपी भाग 4 में है, बिल्कुल याद रखना। ठीक है, सब डीपीएसपी भाग 4 में है। पूंजी बाजार के संदर्भ में संक्षिप्त नाम एफपीओ क्या है? इसे इकोनॉमिक्स कर दो या स्टैटिक कर दो। तो एफपीओ का फुल फॉर्म क्या होगा? Follow on public offer, follow on public offer FPO का फुल फॉर्म। तो कहता है स्टॉक एक्सचेंज में जो सूचीबद्ध कंपनियां हैं निवेशकों को शेयर जारी करेंगी, जब वो निवेशकों को शेयर जारी करेंगी तो उसे हम एफपीओ कहेंगे। ठीक, क्या कहेंगे बच्चे? एफपीओ कहेंगे। डैश 13 वर्ष की आयु में 65वें भारतीय ग्रैंड मास्टर बने थे कौन? रौनक साधवानी, राहुल वैद, आर प्रज्ञानंदन या पृथ्वी गुप्ता। सवाल नंबर 30। <coughs> रौनक साधवानी। कौन बने थे बच्चे? रौनक साधवानी। कौन बना था? रौनक साधवानी। तो रौनक साधवानी भारत की पैंसठवीं ग्रैंड मास्टर बन गए। उन्होंने तेरह साल नौ महीने और अट्ठाईस दिन की उम्र में किसे हराया था? रूस का जीएम अलेक्जेंडर मोटलेव को हराया था। रूस का जीएम अलेक्जेंडर मोटलेव को हराया था। सवाल नंबर इकतीस, हिस्ट्री। किस यूनानी राजदूत ने विष्णु के सम्मान में एक स्तंभ स्थापित किया है? मेगास्थनीज, हेलियोडोरस, थियोडोरस या प्लेटो? सवाल नंबर इकतीस। सवाल नंबर इकतीस। तो क्या होगा बच्चे? हेलियोडोरस। किस यूनानी राजदूत ने विष्णु के सम्मान में एक स्तंभ स्थापित किया? हेलियोडोरस। कौन है? हेलियोडोरस का भागवत स्तंभ की बात करते हैं। सवाल नंबर बत्तीस, Atal tinkering labs, Atal tinkering labs निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा की गई एक पहल है? राष्ट्रीय आयुष मिशन, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, सीबीएसई, आरबीआई, नीति आयोग। सवाल नंबर बत्तीस, नीति आयोग। तो अटल टिंकरिंग लैब्स निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा की गई एक पहल है? नीति आयोग की एक पहल है। किसकी पहल है? एक नीति आयोग की एक पहल है, बिल्कुल याद रखना। तो नीति आयोग समर्थित अटल इनोवेशन मिशन और नैस्कॉम ने Atal tinkering labs learning course launch किया है, जिससे लगभग ढाई मिलियन छात्रों को फायदा होगा। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन का गठन किस वर्ष किया गया था? यानी एच एस आर ए का गठन किस वर्ष हुआ है, आपको यह बताना है। तो एच एस आर ए का गठन आपको याद होगा कि 1928 में, जबकि पहला एच आर ए था, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना 1924 में और एच एस आर ए का स्थापना 1928 में। तो एच एस आर ए उन्नीस सौ अट्ठाईस, एच आर ए उन्नीस सौ चौबीस। एच एस आर ए का गठन कहां होता है? दिल्ली के फिरोजा कोटला में। और एच आर ए का गठन कहां होता है? कानपुर में। ठीक है, तो हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन एक क्रांतिकारी संगठन है जो 1928 में दिल्ली के फिरोजा कोटला में स्थापना किया गया था, बिल्कुल याद रखना। कौन सा पौधा मांसाहारी है? Which of the following plants is carnivorous? सरू की बेल, वीनस फ्लाई ट्रैप, एमरिलिसी या जलकुंभी। सवाल नंबर चौंतीस, जल्दी क्या होगा बच्चे? Venus fly trap, fly trap, trap मतलब होता है जाल, वो अपने देख रहे हो बिल्कुल दांत कैसे दिख रहा है, बिल्कुल मुंह फाड़े हुए है। तो वीनस फ्लाई ट्रैप एक मांसाहारी पौधा जो उत्तरी कैरोलिना और दक्षिणी कैरोलिना यानी यूएसए में पाया जाता है। ये इसको हम पीचर प्लांट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पीचर प्लांट भी बोलते हैं, ठीक है। सवाल नंबर 35, रॉलेट एक्ट की प्रतिक्रिया के रूप में डैश को राष्ट्रीय अपमान दिवस के रूप में आयोजित किया गया था, मनाया गया था। तो कब मनाया गया था आपको जरा बताना। सवाल नंबर 35, क्या होगा? अपमान दिवस के रूप में आप लगाएंगे 13 अप्रैल 1919, आप लगाएंगे 13 अप्रैल 1919। मैक्सिमम बच्चे लगाएंगे सी, जबकि वो सवाल नहीं पढ़ेंगे क्या सवाल कहा, मैक्सिमम बच्चे सी लगा देंगे, देखना। जबकि सवाल साफ साफ कहा है कि रॉलेट एक्ट जब पारित हुआ तो उसके प्रतिक्रिया में हमने एक अपमान दिवस मनाने का फैसला किया है, तो 6 अप्रैल 1919 को। 13 अप्रैल को जालियांवाला बाग हत्याकांड होता है। कर बैठे गलती। तो मार्च 1919 में रॉलेट एक्ट पास किया और पूरे देश में उसके विरोध में 6 अप्रैल 1919 को राष्ट्रीय अपमान दिवस के रूप में मनाया गया, ठीक है। सवाल नंबर 36, उन्नीस दो हजार उन्नीस में किस वैश्विक नेता को रूस के सर्वोच्च सम्मान संत एंड्रयू द एपोस्टल से सम्मानित किया गया है? Emmanuel Mac Merkel, Macron, Macron sorry Emmanuel Macron, Narendra Modi, Donald Trump या एंजेला मर्केल। सवाल नंबर 36। तो भैया मोदी जी को मिला है, याद रखना मोदी जी को जितने अवार्ड मिले हैं पेपर में आपके पूछे जाएंगे बिल्कुल डेफिनेटली, तो ये देख लेना, ठीक है। रूस ने अप्रैल 2019 में दोनों देशों के बीच संबंध को और प्रगाढ़ करने के लिए मोदी जी को the order of Saint Andrews के साथ सम्मानित किया है, बिल्कुल याद रखना। सवाल नंबर 37 कहता what is the term used to describe the angular distance of a place north और साउथ ऑफ अर्थ इक्वेटर। पृथ्वी की भूमध्य रेखा के उत्तर या दक्षिण के स्थान की कोणीय दूरी का वर्णन करने के लिए किस शब्द का उपयोग किया जाता है? गोलार्ध, पोल, लॉन्गिट्यूड या लैटिट्यूड। सवाल नंबर 37।
अक्षांश लैटिट्यूड बोलते हैं। क्या बोला? देखो, बोला इक्वेटर से नॉर्थ या साउथ, ये तो पूछ रहा है। इक्वेटर से नॉर्थ और साउथ क्या बोलेंगे उसको? लैटिट्यूड बोलेंगे। लॉन्गिट्यूड बेटा ऐसे इसको बोलते हैं लॉन्गिट्यूड, इसको बोलते हैं लॉन्गिट्यूड, याद रखना। तो भूगोल में अक्षांश एक भौगोलिक समन्वय है जो पृथ्वी की सतह पर एक बिंदु के उत्तर दक्षिण स्थिति को स्पष्ट करता है। ठीक है, सवाल नंबर अड़तीस, मिशनरीज ऑफ चैरिटी के संस्थापक मदर टेरेसा का जन्म कब हुआ था? तेरह जनवरी उन्नीस सौ बारह, छब्बीस अगस्त उन्नीस सौ दस, दो फरवरी उन्नीस सौ तेरह, पंद्रह मई उन्नीस सौ सात। सवाल नंबर अड़तीस, छब्बीस अगस्त उन्नीस सौ दस। अब जरा बताओ कि मदर टेरेसा किस देश से थी? तब तक मैं बता दूं, उन्नीस सौ उन्यासी में नोबेल मिला इन्हें और उन्नीस सौ अस्सी में भारत रत्न मिला इन्हें। किस देश की निवासी थी जरा कमेंट बॉक्स में बताइए, किस देश की निवासी थी? अल्बानिया थी क्या? अगर आपको लगेगा तो थम लगाना सर, बिल्कुल। कलकत्ता के संत टेरेसा के रूप में कैथोलिक चर्च में जाने जाने वाली नन और मिशनरी मदर टेरेसा ने अपने जीवन पूरा बीमार गरीब को समर्पित कर दिया था, बिल्कुल याद रखना। मदर टेरेसा का जन्म छब्बीस अगस्त उन्नीस सौ दस को मैसेडोनिया की राजधानी स्कोपजे शहर में हुआ था। जन्म हुआ था कहां? मैसेडोनिया में, याद रखना। उनका जन्म छब्बीस अगस्त को हुआ था, लेकिन वो अपना जन्म सत्ताईस अगस्त को मनाती है। पूरा नाम बोएजू। सवाल नंबर उनतालीस, कौन एक तितली के काया पलट में तीसरा चरण है? सवाल नंबर उनतालीस बताइए क्या होगा, जल्दी क्या होगा भाई? प्योपा तीसरा, पोपा मत समझना, प्यूपा है। तो सभी तितलियों में पूर्ण रूपांतरितता है, कंप्लीट प्रोसेस होगा। एक वयस्क में विकसित होने के लिए वे चार चरण से गुजरती हैं, अंडा, लार्वा, प्यूपा, वयस्क। अंडा, लार्वा, प्यूपा, वयस्क, यानी अंडा, कैटरपिलर यानी लार्वा, प्यूपा, वयस्क। ये चार स्टेज है बटरफ्लाई का, चार स्टेज है बटरफ्लाई का, बिल्कुल याद रखना, ठीक है।
सवाल नंबर 40, किस राजा ने नेपाल को देश का संस्थापक माना जाता है? किसे नेपाल देश का संस्थापक माना जाता है? अभी आपकी क्लास है Unacademy पे दस बजकर पांच मिनट पे। कितने? दस बजकर पांच मिनट पे। तो पृथ्वी नारायण शाह को नेपाल का संस्थापक माना जाता है, फाउंडर माना जाता है। तो राजा पृथ्वी नारायण शाह ने 1765 में नेपाल की एकता की मुहिम शुरू की और 1768 तक इसमें सफल हो गए। यहीं से आधुनिक नेपाल का जन्म होता है, याद रखना, ठीक है। 1815 में सुगौली की लड़ाई हुई थी। सुगौली का संधि किसके बीच? अंग्रेज और नेपाली के बीच में। ये था session. How I the session? Session कैसा लगा? लगा तो लाइक ठोक देना बिल्कुल कि सर बिल्कुल आपके एफर्ट जो मैंने बताए कि किस किस चैप्टर से किस किस टॉपिक से कितने सवाल पूछे गए हैं, आपको कैसे तैयारी करनी है, रणनीति बनानी है उसके लिए, ठीक है। तो अगर फिर भी ना समझ में आ रहा है तो आप हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हो Unacademy पे, चाहे स्पेशल क्लास हो, और अगर या पेड क्लास जो दोपहर 12 बजे चल रहा है बच्चे यहाँ। इसके अलावा कोई भी सब्सक्रिप्शन लेना हो Unacademy पे तो आप ज्वाइन कर सकते हो रेफरल कोड बाबा टेन लगाकर, या आप मुझे फॉलो कर सकते हो Rohit Kumar, जहां मेरी स्पेशल क्लास चल रही है वो आपको प्रोवाइड हो जाएंगे, आसानी से मिल जाएंगे, ठीक है। तो कैसे ज्वाइन करें? गूगल प्ले स्टोर जाना, उसे ओपन करना, सर्च करना Unacademy लर्निंग ऐप, उसे ओपन करना, फिर अपना मोबाइल नंबर डालना, 6 डिजिट ओटीपी से वेरीफाई करवाना, फिर अपना गोल सेलेक्ट करना, railway एग्जाम या एसएससी एग्जाम, गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना। फी देखो 2000, 2 साल के 6000 है, रेफरल कोड यूज करते हो 10% का रिबेट, जिसमें ग्रुप डी का भी पेपर बिल्कुल आसानी से कवर हो जाएगा रेफरल कोड बाबा टेन लगाकर। या फिर एसएससी की बात करें 7200 फी है बच्चे, जैसे आप रेफरल कोड लगाते हो 2 साल में ये 720 रुपया माइनस होता है आपका, ठीक है। अगर सेशन अच्छा लगा होगा तो लाइक ठोक के जाना। मिलते हैं बच्चे फिर से नए सेशन में, तब तक।